गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग? Welcome back to my channel. 10 जून का व्लॉग है। सुबह का टाइम छः बजा हुआ था, लेकिन धूप इतना ज़्यादा देखो। उठ तो मैं साढ़े पाँच बजे ही गई थी, लेकिन आके थोड़ा सा फ्रेश हुई, पहले थोड़ा सा पानी पी। अभी थोड़ा सा ना मायका का टाइम भी चेंज हो गया, वो आठ बजे घर से निकलेगी, पंद्रह मिनट देर है, बट मैं थोड़ी सी जल्दी उठ गई थी क्योंकि अभी इतनी जल्दी जल्दी सुबह आदत भी नहीं रहा खाना वाना बनाने का, और मुझे लंच एंड breakfast दोनों साथ साथ अभी बनाने हैं। आज मेरे हस्बैंड भी थोड़े से जल्दी ऑफिस चले जाएंगे, वही एट थर्टी नाइन ओ क्लॉक तक, तो lunch breakfast सारा कुछ एक ही टाइम पे मुझे प्रिपेयर करना है। अभी पता है जैसे स्कूल अभी ओपन हो रहा है ना, तो सबके एक अपने अपने रूटीन अलग से बन जाएंगे, जैसे बच्चों के रूटीन एक अलग से बनेंगे, एक टाइम पे सोना उठना वो सारा सेट हो जाएगा। एंड उसी के साथ साथ ना घर में मोस्टली जितने बाकी लोग होते हैं उनके रूटीन भी धीरे धीरे सेट हो जाता है। स्पेशली मोक्ष का जो रूटीन है वो अभी कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा। माहिका उठती है तो उसके साथ वो उठ जाएगा। अभी सुबह सुबह, पहले तो लेट ही उठते थे दोनों, अभी जल्दी उठ जाएगा, फिर जल्दी सोएगा। अभी दोपहर का भी नींद का मुझे पता नहीं कब उसका रूटीन, मतलब दोपहर का नींद सोने का टाइम आएगा, सो उसके लिए तो तीन चार दिन लग ही जाएंगे। और यहाँ पे ना मैं आज बना रही थी फ्राइड राइस बनाऊंगी, वेजिटेबल थोड़ा सा डाल के। उसके लिए सबसे पहले मैंने चावल चढ़ा दिया है, आप चाहो तो रात को भी चावल बना के रख सकते हो।
आज ये तो खुद ही उठ के आ गई है, मैंने इसको रात के एक बजे तक ये सोई नहीं है, पता है।
होता है ना ऐसा एक्साइटमेंट बच्चों को नए बुक्स लेके जाना, नोटबुक्स, फिर स्कूल बैग नया, यूनिफॉर्म भी अभी नया हो गया है, वाटर बॉटल नया, बहुत सारी चीज़ें नई है। फिर नए न्यू मैम आएंगी क्लास में, उसकी तो एक अलग ही एक्साइटमेंट थी। एंड साथ ही साथ सच बताऊँ तो मुझे भी बहुत एक्साइटेड था कि आज माहिका का स्कूल फर्स्ट डे है, पता नहीं कैसे होगा, ये थर्ड स्टैंडर्ड में आ गई है अभी वो। एंड बहुत लोगों ने ये भी पूछा था कि मोना मोक्ष को ज्वाइन नहीं करोगे क्या या फिर कब। देखो मैं उसको अभी प्ले ग्रुप में ज्वाइन नहीं करना चाहती, मैंने माहिका को भी प्ले ग्रुप में नहीं डाला हुआ था। मोक्ष के लिए जो फर्स्ट प्री के जी है ना वो नेक्स्ट ईयर के ही हो रहा है, तो मैं अभी तो वो वैसे भी बहुत छोटा है, टू एंड हाफ का भी अभी नहीं हुआ है, तो क्या ही स्कूल भेजेंगे यार इतने छोटे बच्चे को। एंड मुझे लगता है प्ले ग्रुप में भी कोई ज़रूरत नहीं है, हम वो सारी चीज़ें घर पे सिखा ही सकते हैं। माहिका अभी अभी ब्रश वगैरह करके आ गई है, तो पहले उसको दूध दे दूँगी। एंड रात को ही ना मैंने breakfast का प्रिपरेशन कर लिया था, क्योंकि मुझे पता था मेरे हस्बैंड भी चले जाएंगे breakfast खा के। इवन माहिका का जो अभी टाइम है ना उस हिसाब से उसको घर पे भी थोड़ा सा breakfast, थोड़ा सा कुछ ना कुछ तो खाकर जाना ही पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे इडली बनाया था, बैटर बना लिया था, तो ये रवा इडली का था बैटर। इसको लिए ना मैंने एक कप लिया था उड़द दाल, उसको चार पाँच घंटे भिगो के फिर मैंने उसको ग्राइंड कर लिया था। साथ में इडली रवा अगर आप मार्केट में मांगोगे ना, शॉप वगैरह में, ग्रॉसरी स्टोर में आपको इजीली मिल जाएंगे, तो उसको भी मैंने साइड में भिगो के रखा हुआ था। तो एक कप उड़द दाल में चार कप रवा इडली जो सूजी आता है, रवा सूजी, इडली सूजी, उसको भिगो दिया था, तो ये अच्छे से फूल जाता है ये सूजी। फिर इसको अच्छे से पानी से इसे निचोड़ के जो हमने उड़द दाल का बैटर बनाया था ना उसमें हमको मिक्स कर देना है। इससे उत्तपम बना सकते हो आप लोग, इडली बना सकते हो, बहुत ही सॉफ्ट बन जाता है। एंड सुबह तक मैंने रख दिया था इसे बाहर, सॉल्ट ऐड नहीं करा था, बस बहुत अच्छे से फर्मेंट हो जाता है, बस थोड़ा सा पानी एंड सॉल्ट ऐड कर और ऐड कर लिया, इतना जितना कि आपको इडली के लिए एक कंसिस्टेंसी चाहिए ना उतना। फिर क्या, बस आपको इडली भी बन जाएगा। अगर आपके बच्चे उत्तपम खाना चाहते हैं तो भी आप इससे बना सकते हो। वैसे इससे पता है क्या है, दो तीन दिन के breakfast अलग अलग, ज़रूरी नहीं कि एक ही तरह के आप बनाओ। इसमें दो तीन इवन स्वीट जैसे उत्तपम हम लोग तो पोड़ो पिठा जो बोलते हैं उड़िया में हम लोग बनाते हैं, वो थोड़ा सा मीठा होता है नारियल वगैरह डाल के, वो भी इसे बना सकते हैं। तो तीन चार दिन का आप लोगों का डिफरेंट डिफरेंट breakfast ना ये एक ही बैटर में सॉर्ट हो जाएगा। कुकर में तो चावल भी चढ़ गया था, आलू भी मैंने चढ़ा दिया था। अभी बस मेरा इडली भी यहाँ पे रेडी होना है, बस पानी वहाँ पे बॉईल करने के लिए मैंने रख दिया है। और अभी ये सारे इतने सारे मैं सोच रही थी अभी बना के रखूँ या फिर बाद में बनाऊँ, फिर से नहीं यार एक ही बार में चढ़ा देती हूँ एंड ये एक ही साथ में बन जाएगा, बहुत बढ़िया बनते हैं। अगर आपके जो एक साल के बाद जैसे बच्चे होते हैं ना, सात आठ महीने के बच्चे होते हैं, उनको भी आप लोग ऐसे इडली breakfast में दे सकते हो, dinner में दे सकते हो। बहुत फीलिंग भी होते हैं, अगर बच्चा एक भी खाता है ना छोटा सा तो भी बहुत फीलिंग होता है, बहुत ही लंबे टाइम तक उनको भूख नहीं लगती है। ये आप lunch बॉक्स में भी दे सकते हो, बट जैसे कि मैंने बोला मेरी बेटी का बहुत सारे है कि चीज़ें कि इसको गर्म ही खाने अच्छे लगते हैं, जो चीज़ वो ठंडा खा सकती है वही स्पेसिफिकली, चाहे वो रिपीटेटिव हो, मैं उसको वही देती हूँ lunch वगैरह में। और वो ना मेरे सिर पे ही बैठी हुई थी आज पूरा कि मम्मा क्या बन रहा है, मम्मा कब तक हुआ। अभी बहुत टाइम बाकी था, सात दस या फिर पंद्रह ऐसे ही कुछ हुए होंगे। मैं कब छः बजे से लगी हुई हूँ kitchen में, और आधा तो बीच में डस्टबिन वाले भैया भी आ गए, उनके लिए पंद्रह मिनट बाहर मुझे वेट करना पड़ा। बहुत सारी चीज़ें मैं उसको बोलूँ कि बैठ जा या तो फिर नहा ले, कुछ तो कर ले, नहीं लेकिन उसको ये है कि मैं कितनी जल्दी आज रेडी कर रही हूँ सब कुछ, उसको लग रहा है कि मैं लेट कर दूँगी वो जल्दी रेडी हो जाएगी। बच्चे भी अपने अलग ही होते हैं यहाँ पे। हाँ, तो वहाँ पे कुकर का काम तो मेरे हो ही गया था, इडली भी मैंने चढ़ा दिया था, उसको माहिका को मैंने यहाँ पे दूध दे दिया था सुबह पीने के लिए। तो बहुत सारे ऐसे कमेंट्स मुझे आते हैं कि मोना बच्चे तो हमारे सुबह दूध वगैरह कुछ पी के नहीं जाते। मैं अपने एक पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ। जब माहिका फर्स्ट स्टैंडर्ड में थी ना, तब वो सुबह दो तीन सिप पिएगी दूध, पूरा हॉल में उल्टी कर देगी वो, एंड खाली पेट स्कूल जाती थी। ऐसा एक दिन नहीं, मतलब कितने महीने हुए थे ना स्टैंडर्ड वन में, मैं आपको बता नहीं सकती। जब उसको ऐसे सुबह सुबह उठ के जाना होता था, कोविड के बाद ही स्कूल ओपन हुआ था, बहुत सारी चीज़ें। इवन सेकंड स्टैंडर्ड में आते आते ना उसको दूध पी के सिर्फ जाना, सिर्फ दूध पी के जाने का हैबिट हुआ था, फिर वो कुछ नहीं खाएगी। अभी तो फिर थर्ड स्टैंडर्ड में आई है, तो अभी क्या मैंने उसको बोला कि देख अभी थोड़ी सी लेट जा रही है तो खा कर तो तुझे जाना ही पड़ेगा। तो अभी वो एक ही टाइम तो मुझे पता है बहुत सारी चीज़ तो नहीं खाएगी, ऐसे थोड़े थोड़े से ही स्टार्ट करना पड़ेगा। तो वही होता है कि बच्चों को टाइम लगता है चीज़ें उनको, क्योंकि आदत नहीं होती है हमको। हम लोग नौ दस बजे breakfast कराते थे हॉलीडेज़ में, अभी अचानक से स्कूल ओपन हुआ है, हम लोग बोले सात बजे खा लो दूध पी लो, तो उनको भी थोड़ा सा टाइम दो, वो भी एडजस्ट हो ही जाएंगे। तो यहाँ पे चावल मैंने निकाल के रख दिया था ठंडा होने के लिए, फ्रिज में रख दो तो रात को बना के सही रहता है, बट मैं मोस्टली सुबह ही बनाती हूँ। यहाँ पे चटनी बनाना था क्योंकि माँ ही तो बिना चटनी के वैसे खाएगी नहीं इडली, और बाकी घर वाले भी करेंगे तो एक ही टाइम पे बना दे रही हूँ। थोड़े से मूंगफली मैंने लिए लिए है, धनिया थोड़ा सा, जीरा और लाल मिर्च थोड़ा सा दे के एंड थोड़ा सा चना दाल, इनको मैंने भून के रख दिया है। ठंडा होने के बाद ग्राइंड करूँगी। Side by side water bottle वगैरह भी मैंने फिल कर दिया है। यही होता है कि कितनी जल्दी सारे चीज़ों का फटाफट कर लो ताकि मैनेज हो जाएगा। एंड मुझे ना अब तक मोक्ष मेरा उठ भी गया था, तो यही चिंता लग रहा था कि वाकई यहाँ पे काउंटर में बैठने के लिए ना बोल दे। आलू ना मैंने बॉईल करा था कुछ और बनाने के लिए, बट माँ ही का था कि मम्मा मुझे इसी तरीके से बना के दो। एंड जैसे मैंने आपको बोला था कि मैं ब्रेक जो उसकी जो नॉर्मल स्नैक्स होता है ना, lunch बॉक्स वगैरह, वही जो बोलती है वही पैक करके देती हूँ ताकि वो खा कर आए, क्योंकि मुझे कुछ नया ट्राई करने को नहीं होता उसके lunch बॉक्स में, क्योंकि मैं ट्राई करूँगी उसको नहीं पसंद आएगा, बच्चा पूरा दिन फिर भूखा रह जाएगा। बल्कि मैं हॉलीडेज़ वगैरह में ट्राई कर लेती हूँ, अगर उसको अच्छा लगता है ना फिर मैं उसको lunch बॉक्स में दे देती हूँ। इसमें जो आलू में ना कुछ नहीं था, मैंने थोड़ा सा चावल का आटा, जितने सूखे मसाले, थोड़े से आमचूर, चाट मसाला, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, नमक, हल्दी थोड़ा सा ऐड करके, प्याज वगैरह वो नहीं खाएगी, उसको मैंने थोड़ा सा जैसे टिक्की जैसे बनता है ना छोटे छोटे वैसे बना दिए थे। चटनी मैंने थोड़ा सा यहाँ पर पिस लिया था, ठंडा हो गया था। बस मुझे यहाँ पे बस उसका जो फ्रूट स्नैक्स है वो रेडी करना था एंड चावल रेडी करना था। तब तक वो देखो मेरे साइड में ही आके खड़ी हुई है कि मम्मा हो गया, अब तक नहीं हुआ क्या। एंड अभी मैं बोल रही कि माहिका सात बीस हुआ है बच्चा और चालीस पैंतालीस मिनट है घर से निकलने के लिए, टेंशन मत लो। बट उसको मेरे ऊपर ट्रस्ट ही नहीं था कि मैं आज जल्दी सब कुछ कर लूँगी। उसको था कि मम्मी पापा के लिए भी बना रही है साथ साथ, तो फिर मम्मा मेरे लिए लेट कर देगी। उसके दिमाग में ना ये चल रहा था। एंड देखो कितना सॉफ्ट बने थे, बढ़िया लगता है यार रवा इडली ट्राई करना, अगर आपके मोक्ष के एज के भी बच्चे होते हैं ना, बहुत बढ़िया से खाएंगे। और मैं बोल रही थी ना बच्चों को आदत लगने में टाइम लगती है, वो करती थी जो दूध सिर्फ पीते थे नौ बजे साढ़े नौ बजे, ये जो वेकेशन में। अभी अभी तुरंत मैं उसको बोलूँगी खा के चला जा स्कूल, तो फिर कहाँ से वो breakfast करेगी। तो वही बोल रही थी कि मन ही नहीं कर रहा है मम्मा। मैं बोले ठीक है एक खा ले, ऐसे धीरे धीरे करेगी ना तो एक डेढ़ महीने में तो आदत हो ही जाएगा सुबह थोड़ा सा कुछ खा के जाने का। वैसे आजकल इसी के लिए मैं उसको बोलती हूँ कि वो चार बज जाएगा, पहले तो तीन पंद्रह बीस तक घर भी आ जाती थी, अभी तो और भी थोड़ा सा लेट हो गया टाइमिंग। जा भी वैसे आठ बजे ही निकल रही है, पहले तो सेवन थर्टी तक निकल जाती थी, तो चार बजे तक वो घर पे पहुंचेगी। तो उससे थोड़ा सा बातचीत करके मैंने उसको यहाँ पे बोलते हैं ना बच्चों को थोड़ा सा बहला फुसला के उसको खाने के लिए मैंने बिठाया। फिर वहाँ पे वो देखो फिर से आ गई कि मम्मा अब तक क्या हुआ है, वही पूछ रही कि साइड में खड़ी होकर अच्छा ये कब तक बनेगा, कितना टाइम लगेगा। तो यहाँ पे आम भी कट कर लिया था, तेल में थोड़ा सा मैंने प्याज डाला, पीस मैंने थोड़ा सा अलग से बॉईल करने के लिए रख दिया था ताकि जल्दी जल्दी से हो जाएगा। फिर कैरेट मैंने इसमें ऐड करा, फिर इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करूँगी, फिर ब्लैक पेपर थोड़ा सा, और मैंने आधा चम्मच बस इसमें सोया सॉस ऐड करा और कुछ नहीं। जैसे होता है ना chilli sauce, tomato ketchup, vinegar, मैंने वो सब कुछ ऐड नहीं करा था। फिर उसमें जो चावल ठंडे करके मैंने रखे हुए थे ना वो मैंने इसमें ऐड करा, एंड थोड़ा सा पेपर पाउडर मुझे लग रहा था कम है तो थोड़ा सा और मैंने इसमें ऐड करा, जैसे स्पाइस लगेगा। हरी मिर्च वगैरह ऐसा कुछ भी मैंने इसमें ऐड नहीं करा।
और चाहो ना इसमें और वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हो, बट अभी फ़िलहाल मेरे पास नहीं था। बीट रूट ऐड कर सकते हो, कैबेज ऐड कर सकते हो, ये दो नहीं था तो मैंने ऐड नहीं करा, अदरवाइज़ वो भी बहुत बढ़िया लगता है। जैसे नॉर्मल बनाते हैं ना फ्राइड राइस वगैरह, अभी बच्चों का आप अजीनोमोटो वगैरह ऐड करके मत देना, वो सेहत के लिए सच में बहुत ही अनहेल्दी होती है। और यहाँ पे बस उसका lunch भी रेडी हो गया था। किसी ने मुझे इंस्टाग्राम पे पूछा था जो ये lunch बॉक्सेस होते हैं ना, ये मैं जो भी माहिका के लिए दिखा रही हूँ स्पिल प्रूफ है क्या, कुछ गिरते तो नहीं है? नहीं, ये सारे बहुत अच्छे हैं। Lunch box ना मैंने अलग से चेंज कर दिया, वो थोड़ा सा सही पता नहीं क्या ही लग नहीं रहा था, तो मैंने ये वाला उसको चेंज करा आज। यहाँ पे ना उसका जो lunch बॉक्स भी रेडी हो गया था, बहुत बढ़िया है। ये मैंने अमेज़ोन से लिया था, बड़े साइज़ में है तो वाटर बॉटल, दो lunch बॉक्स, एक हैंकी, सब कुछ आ जाता है इसमें। सामने एक पैकेट भी है, मतलब एक जिप भी है, तो जैसे आप लोग को अलग से स्पून वगैरह रखने होते हैं वो सारा रख सकते हो। आई थिंक 200 तक के रेंज में मुझे मिल गया था, 150 शायद पड़ा था, ऑनलाइन ही लिया था। और यहाँ पे माहिका का सारा खुद ही रेडी हो जाती है, उसको ड्रेस वगैरह भी अभी खुद से पहन लेती है, अभी कुछ करना नहीं पड़ता है, बस उसको बाल बनाने होते हैं। ये बाल भी ना उसने मेरे को 2 दिन पहले से बोल के रखा हुआ था कि मुझे इसी तरीके से पहले दिन में बना के भेजना बाल। <laughs> सामने से चोटी बनवा के लेके जा रही है, देखो। मैं बोलती माहिका प्लेन कर दूँ, बोलती देखा मम्मा मैं बोल रही थी ना जल्दी जल्दी ख़त्म करो kitchen में खाना बनाना, आप ही ने लेट कर दिया। फ़िलहाल अभी था उसका टाइम, वो उसकी एक्साइटमेंट अभी वीडियो में भी ना पता चल रहा होगा उसको देख के कितना बोल रही कि आज ऐसा होगा आज वैसा होगा स्कूल में। तो उसकी ये भी एक आदत मैंने लगवाया है कि भगवान को माथा टेक के जाना। तो ऐसे अगर आप जैसे स्टार्टिंग स्टार्टिंग से बच्चों को कुछ कुछ बोलते जाओ ना, वो ज़रूर फॉलो करते ही रहेंगे।
क्या रेडी, ऑल द बेस्ट. क्या गई मोक्ष अभी उठ जाएगा। और kitchen क्या था स्टार्टिंग में, कैसे बना हुआ है देखो, इसको फिर से सारा साफ कर बड़ा अभी थोड़ी देर बाद, पहले कॉफी या फिर चाय कुछ तो पियेंगे। मेरे को तो रात भर नींद ही नहीं आ रहा था, पता नहीं क्यों लग रहा था कि इतना टाइम हो गया है ना कि उठ पाऊंगी नहीं उठ पाऊंगी, अगर नहीं उठ पाई लेट हो गया First डे, तो मैं नहीं चाहती थी वैसा कुछ हो आज।
ये कहाँ पे रेडी हो रहा है देखो। एलेक्सा स्टॉप। मोक्षित କୁଆଡ଼େ ଯିବୁ ଶୁ କରୁଛୁ?
हाँ? Cool, cool,
cool. Alexa stop. Cool
cool,
cool रे किए अच्छी स्कूल जाएगा बोल रहे, देखो किए अच्छी रे।
cool,
<laughs> स्कूल स्कूल जीपी पाठ पढ़ी बोल रहे देखो। हाँ पढ़ाई करेगा स्कूल जाके। दीदी कहाँ है?
cool,
स्कूल मिस करছি नाको मिस करছি।
उसका नाम मैंने दिया है मोक्षित। उसको वो मैं उसको बुलाती हूँ प्यार से मोकू, वो खुद को बुलाता है नक्कू, क्या ही बोलेंगे बोलो इसको।
अभी स्कूल वगैरह ओपन हो रहे हैं ना, तो फ्रूट्स लेकर आए थे ये पूरे हफ्ते के लिए, क्योंकि मेरे हस्बैंड का पूरा वीक उनको ऑफिस जाना है एंड वो एक बार ऑफिस सुबह निकल जाते हैं तो फिर पूरा दिन में घर के पास जाना मोक्ष को लेके मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता। ऑनलाइन फ्रूट्स वगैरह मंगवाओ ना तो कभी-कभी बहुत गंदे गंदे से भी आ जाते हैं, सड़े सड़े। तो फिर आ, कल ही क्योंकि आ, संडे था, कल सारे फ्रूट्स वगैरह आए हुए थे, वेजिटेबल्स थोड़े से आए हुए थे, सब्जी वगैरह, तो सारा जितने फ्रिज के सारे पार्ट्स थे उसको मैं करीब एक महीने से साफ़ करूँगी साफ़ करूँगी, यही चलते हुए हो ही नहीं पा रहा था। कल फाइनली वही माइका के स्कूल रूटीन सेट होने के चलते मैं भी सेट हो गई थी रूटीन के साथ। इसको सारा ना धो के मैंने अच्छे से यहीं पर टेबल के ऊपर सुखा दिया था। एंड ये जो शीट वगैरह मैंने लगाए हैं ये मैंने अमेज़न से लिया था, ये भी मैं करीब एक साल से यूज़ कर रही हूँ, बहुत अच्छा है, वॉश करके आप लोग इसको यूज़ कर सकते हो। और एकदम लंबा सा शीट में आता है, कट करके आप चाहे को जो, जो भी आपको साइजेस चाहिए खुद से आप लोग बना सकते हो। और मैं इतनी बेवकूफ़ी वाली यहाँ पे काम कर रही थी ना उस दिन, ये मैं जो फ्रूट्स बास्केट जो ट्रॉली था उसको लगाना था नीचे, सब्जी जो ट्रे है उसके ऊपर लगाना था। मेरे को समझ में ही नहीं आ रहा था कि ये कौन से जगह में ये फिक्स होने वाला है। निकाल तो दिए सारे पार्ट्स, अभी अरेंज नहीं हो रहे मेरे से, क्या करूँ। फिर फाइनली देखते देखते ट्राई करते करते ना मेरे को हुआ, थोड़ा सा मैंने अरेंज करा। एंड बहुत सारे चीज़ों की डेट एक्सपायर हुई थी फ्रिज में, वो सारे मैंने खाली करे थे कल। और बाकी जितने भी थे अभी तो खाना वगैरह कुछ रखा नहीं था, सुबह कल रात को ही साफ़ हुई है फ्रिज, दही थोड़े से है, दूध, यही सब था और कुछ नहीं। फिर यहाँ पे मोक्ष को भी नहला दिया है, अभी उसको थोड़ा सा breakfast, अभी उसके लिए मैंने इडली बनाए थे, बट महेंद्र क्योंकि इडली के साथ साथ ना उनके लिए मैंने एक उत्तपम बनाया था, तो उसको भी वैसे ही चाहिए था, उसको मैंने खिलाया। फिर उसके बाद वो अब जाके थोड़ा सा नैप ले रहा है। कब पता है टाइम करीब साढ़े ग्यारह से बारह बजे के टाइम पे ना वो सोता है, बस एक डेढ़ घंटा ही सोता है पूरे दिन में, फिर वो रात को ही जाके सो रहा है। उसके चलते कोई दूसरा काम करना सच में बहुत मुश्किल हो गया है उसके साथ। और कपड़े मैंने पूरे जाके छत के ऊपर आज नहीं सुखाए, यहीं पे बाहर ऊपर वाले जो आ, फ्लोर था उसमें स्टैंड में एंड बाकी रॉड में जितने हुए उतने मैंने रख दिए हैं, क्योंकि बारिश आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है, बहुत बादल बादल था बाहर आज। फिर जाके क्योंकि मोक्ष सोया ना तब जाके मैं अभी झाड़ू तो सुबह ही कर लिया था, घर थोड़ा सा पोछा करा, फिर डाइनिंग टेबल के ऊपर ये प्लेट, चाय के कप, दूध के कप, ये सब कुछ थे, उसको फिर अरेंज करना। अभी स्कूल है तो नोटबुक्स बुक्स वगैरह सभी आए थे, वो सारा मैंने ओपन करके देख रही थी कि कौन सा आया है क्या। आज तो कुछ मंगवाया नहीं है स्कूल वालों ने, मैं भी कल से स्कूल्स में, इसके स्कूल में माइका क्या है पता है, नोटबुक सब कुछ सबमिट कर देने होते हैं, बुक्स वगैरह भी सबमिट कर देने होते हैं, कुछ एक दो बुक्स उसको लेके आना होता है जिसमें होमवर्क होते हैं या फिर जिसमें एग्ज़ाम होते हैं। ऐसे भारी भारी करके बुक्स मतलब स्कूल बैग लेके जाना ना, ये नहीं है, उतना नहीं होता है इनके स्कूल में, तो ये एक तरीके से अच्छी बात है। और बस ये टेबल बहुत गंदा था, इसमें कल मोस्ट ने कलर पेंटिंग पता नहीं क्या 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 दोनों ने करके टेबल को ख़राब करता, हर दूसरे दिन इसको साफ़ करती हूँ कुछ ना कुछ। किसी ने ना मेरे को बोला था यार मोना बच्चे को थोड़ा सा कंट्रोल करो, यार इतना छोटा बच्चे को क्या कंट्रोल करो बताओ। मैं आपको दो स्टेज बोलती हूँ ना, मोक्ष का स्टेज, माहिका का स्टेज। माहिका भी सेम वैसे ही करती थी, अब देखो माहिका एकदम चेंज हो गई है, सेम मोक्ष भी हो जाएगा। अभी हाँ थोड़ा बहुत तो बोल ही सकते हैं, बट इतना ज़्यादा क्या ही रेस्ट्रिक्ट करना बच्चों को बताओ। बस टेबल घर से वगैरह सब कुछ साफ़ हो गया, फिर बर्तन भी जितने भी सुबह के थे वो सारा करके kitchen का काम मैंने वाइंड अप कर दिया। अभी और भी मुझे कुछ भी काम नहीं था kitchen का। एंड उसके बाद मैं एक डेढ़ घंटा रेस्ट करती हूँ, ऐसा नहीं कि सिर्फ काम काम काम। एंड वही रेस्ट के टाइम पे, वैसे रेस्ट मतलब क्या, ऐसे ही मोक्ष के पास लेट के कभी यूट्यूब के लिए कुछ एडिट कर लिया, कभी इंस्टाग्राम के लिए कुछ एडिट कर लिया, वो सारा कुछ चलते ही रहता है। फिर दो बजे करीब मोक्ष उठ जाता है, उसको lunch करवा के फिर मैं निकलती हूँ स्कूल में माहिका को पिक करने के लिए तीन बजे।
तीन बज गए अभी इसका सोने का टाइम हो गया है, तो मैं अभी इसको ना बाहर लेकर, नहीं चल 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 स्कूल चलता है। मैंने भी चेंज कर लिया, इसको भी मैंने चेंज करा दिया। और मैं अभी इसको बोल रही हूँ कि रुक जा रुक जा थोड़ी देर रुक जा, फिर हम लोग निकलते हैं यहाँ से। अरे यार इसका सोने का टाइम ना, फिर से मुझे इसका सोने का पैटर्न अभी चेंज करना पड़ेगा, ये थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है मुझे अभी कि इसको कैसे। मको नींदा मको चाहते नहीं अभी ना बाहर जाने के लिए नहीं तो इतनी ऐसे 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 बेड पे ही लेट जा रहा था, क्योंकि सुबह का उठा हुआ है, दोपहर में सोया ही नहीं।
नहीं।
मुझे लगता है इसको भी मायके के जाने के बाद आठ बजे उठा देना चाहिए। आज तो साढ़े नौ बजे उठाइए, आठ बजे भी उठा दूंगी तब तक ना एक बजे तक वो सो के वो तीन बजे तक दो घंटा नींद करके उठ जाएगा। पता नहीं यार इसका नींद का कैसे क्या करेंगे। हैं मक्कू, अगले साल को मक्कू स्कूल जाएगा।
Hi hi,
Hi Mahika, how was your first day?
Very nice.
You enjoy? कितना एंजॉय किया बाबू?
थोड़े से।
थोड़े से क्यों?
गेम नहीं करा।
गेम नहीं खिलाया आज? गेम थोड़ी ना खिलाएंगे, अभी तो बारिश बारिश भी हो रहा था।
नहीं, बारिश क्या हो रहा था, गेम तो खिलाएंगे बट गेम डे नहीं था। मेरी बेस्ट फ्रेंड टू ए चले सॉरी थ्री ए
इसको उसको देखो, उसको देखो, उसको देखो, उसको कब भेजेंगे स्कूल बोलो?
स्कूल से बाहर निकाल देंगे।
ऊपर वाले रूम में आ गए हम लोग, बच्चे दोनों खेल रहे हैं। अभी पाँच बजने वाले हैं, मेरे को इतना अभी से नींद आ रहा है। माइका भी थोड़ी देर बाद चली जाएगी साइकिल चलाने, अभी उसको साइकिल भी चलाना बहुत अच्छे से आ गया। माइका को स्कूल में क्या क्या हुआ वैसे अभी बोलेगी नहीं यार, रात को जब मैं बोलूंगी सो जा सो जा क्यों डिस्टर्ब कर रही है ना, तब वो मेरे को बुला के बोलेगी मम्मा मम्मा पता है आज ना स्कूल में ये हुआ, आज ना स्कूल में वो हुआ। अभी मैं उसको कितना पूछ लूँ कि क्या हुआ बोल, कौन सी मैम आई थी, क्या फ्रेंड, कुछ नहीं बोल गया, कुछ नहीं, कुछ नहीं हुआ, कुछ नहीं हुआ।
रात को बोलूँगी ना अभी नौ बज गए, मैं कहा सो जा चल अभी, और बिल्कुल भी बातचीत नहीं। फिर पाँच मिनट चुप रहेगी, मामा पता है आज ना क्लास में ऐसा ऐसा हुआ, फिर स्टार्ट करके फिर मेरे से डांट सुनेगी, फिर सोएगी। उसका यही है हमेशा से।
सच बताऊं तो मुझे जो शाम का टाइम होता है ना उसमें मैं बहुत ज़्यादा kitchen का काम हो गया, खाना बनाओ ये वो, उतना ज़्यादा मैं नहीं करती हूँ। और मुझे नहीं होते इतने काम क्योंकि मैं अगर मेरे हस्बैंड ऑफिस गए हैं तो उनका मोस्टली dinner वहीं ऑफिस में ही होता है। और दोपहर की अगर कुछ सब्जी बच जाती है ना तो बच्चे हम लोग मिलके खा लेते हैं, या तो फिर चावल अगर चढ़ाना होता है तो बस वही होता है, और ज़्यादा कुछ नहीं। लेकिन उसके बदले एक और बहुत इंपॉर्टेंट काम रहता है माहिका को पढ़ाना, वो भी मोक्ष के प्रेजेंस में। अभी पहले तो मोक्ष सो भी जाता था, अभी तो उसका वो भी नहीं होता, तो उसको वो थोड़ा सा अभी जून का पोर्शन वगैरह मुझे मिल गया है तो वही थोड़ा सा उसको शुरू कर रही थी चैप्टर वगैरह पढ़ाने। ट्यूशन जाते हैं तो बच्चे ठीक है थोड़े बहुत वहाँ पे समझ भी लेते हैं, घर पे ना एक बच्चे को रख के पढ़ाना वो थोड़ा सा डिफ़िकल्टी मुझे होता है, क्योंकि मोक्ष इस एज में ना अभी उसको दीदी उसके चाहिए चौबीस घंटे खेलने के लिए। अभी माहिका वही अपनी बुक्स रख रही है, कल के टाइम टेबल वगैरह जो भी सबमिट करने वो सारा मुझे बता रही थी। मोक्ष को अभी देखो मैंने उसको बोला कि जाओ रख दो थोड़ा सा kitchen में, कप वगैरह सिंक में, वो भी कर देता है। उसको अगर कुछ प्यार से बोलो ना वो कर देता है। वो अपने दीदी का चोटी खींच रहा है, बोल रहा है कॉपी किताब पे चढ़ रहा है कि चलो खेलो। होता है जब छोटे होते हैं ना बच्चे, उनको चाहिए होता है। पूरे दिन तो शांति था, माहिका आते ही उसको परेशान करने लग जाता है माहिका को भी। फिर बच्चों के साथ ही करते करते ना फिर मैंने कपड़े भी तय लगा के अपनी जगह पे रख दिए। आज का वैसे मेरा ये रूटीन यहीं पे ही कंप्लीट हो जाता है, ज़्यादा कुछ करने को नहीं होता है। एंड यहाँ पे बच्चे यहाँ पे दोनों खेल रहे, खाना पीना dinner हो गया। माहिका यहाँ पे अब देखो मैं बोल रही सो जा, मैं बोल रही थी ना, वो अब अपना स्कूल की स्टोरी स्टार्ट करेगी आधा घंटा कि मम्मा ये हुआ ये हुआ ये हुआ। तो फिर चलो इसी के साथ अगर वीडियो अच्छा लग रहा है प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करिएगा। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, बाय, टेक केयर।